Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। और डियर फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक नई रीडिंग लेकर आई हूँ और इस रीडिंग का टॉपिक है जस्ट नाउ, अभी आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, क्या चल रहा है उनके दिल में, क्या फीलिंग्स हैं उनकी आपके लिए। तो देखेंगे अभी आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। तो प्लीज़ डिवाइन बताएं, हमारे जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके पर्सन उनके बारे में क्या सोच रहे हैं। और डियर फ्रेंड्स, ये एक generalreading है, timelessreading है और जेंडर फ्री रीडिंग है। आप जब भी देखेंगे ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करेगी। प्लस ये ऑल साइन रीडिंग है, सभी साइन वाले ये रीडिंग देख सकते हैं, सभी के लिए है ये रीडिंग। Thank you. तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे पहला कप कार्ड निकल कर आया है वो है किंग ऑफ कप्स का। तो आपके पर्सन बहुत जेन्युइनली आपके बारे में सोच रहे हैं, बहुत डीपली सोच रहे हैं आपके बारे में और आपको बहुत रिस्पेक्ट की नज़र से देख रहे हैं। आपको अपना कप ऑफ़र करना चाहते हैं, प्यार का ऑफ़र करना चाहते हैं, आपके पास वापस आना चाहते हैं। सिंपल सी बात है कि लाइफ में जो भी उनके उथल-पुथल चल रही है उन सब चीज़ों को पीछे छोड़ना चाहते हैं और उन सब चीज़ों से भागकर आपके पास आना चाहते हैं। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस दिख रहा है, तो हो सकता है कि आपके पर्सन आपके पास डिस्टेंस क्रॉस करके आए या फिर ट्रैवल करके आए आपके पास। एंड डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर जो साइन है वो है water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. और मोस्ट ऑफ तो मुझे यही साइन दिख रहे हैं, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sag. तो ये साइन यहाँ पर दिख रहे हैं। और आपके पर्सन काफ़ी कुछ झेल चुके हैं चीज़ों को पास्ट में, अब वो उन चीज़ों से मूव ऑन करना चाहते हैं। पहले तो वो पास्ट में आपसे मूव ऑन कर रहे थे, आपकी फीलिंग से मूव ऑन कर रहे थे, आपसे भाग रहे थे, लेकिन अब जो ये एनर्जी शिफ्ट हुआ है इसमें वो अब बाकी की सारी चीज़ों से मूव ऑन करना चाहते हैं और आपके पास आना चाहते हैं, चाहे जैसे भी हो वो आपके पास वापस आना चाहते हैं। अगला कार्ड है द मून का। तो वो लोगों की बिचिंग से, लोगों की बातों से तंग आ चुके हैं और उन पर फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन क्या बोल रहा है आपके लिए या उनके लिए। उनके लिए अब सारी चीज़ें नॉर्मल हो चुकी हैं सुनते सुनते। अब वो काफ़ी सैड है, आपसे दूर हैं तो काफ़ी दुखी हैं, सैड हैं। हालांकि लोग अभी भी उनके कान भर रहे हैं, उनको टॉर्चर कर रहे हैं, बट उन्होंने ये समझ लिया है कि बस इधर से सुनना है और इधर से निकाल देना है, एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देना है। ये उनकी अभी थिंकिंग बन रही है। हालांकि बहुत से टॉक्सिक रिलेशनशिप हैं अभी भी उनकी लाइफ में, हो सकता है कि वो उनके बैड कर्मा की वजह से हैं जो वो अभी फेस कर रहे हैं, और अभी शायद थोड़ा सा वक्त और लगेगा उनको इन कर्मा को डाइल्यूट करने में, इन कर्मास को ख़त्म करने में। <clears throat> अगला कार्ड है द चैरियट। तो वो जैसा कि मैंने बताया कि वो सारी चीज़ों से दूर होकर आपके पास आना चाहते हैं, तो ये कार्ड भी यही बता रहा है कि डिवाइन ने और एंजल्स ने उनको आपके और उनके रिश्ते को बताने में, समझाने में बहुत हेल्प की है, और डिवाइन की इसी हेल्प की वजह से वो रियलिटी को समझ पाए हैं, असलियत को समझ पाए हैं, और अब वो आपकी ओर मूव करना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, आपके लिए घर बनाना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, विवाह करना चाहते हैं, निकाह करना चाहते हैं। तो अब उनकी जो दिली ख्वाहिश है वो यही है कि घोड़ी चढ़ के जाऊं और अपनी दुल्हन को लेकर आऊं। जो यहाँ पर निकल के आ रहा है वो मुझे सॉन्ग अचानक से माइंड में डाउनलोड हुआ है, संजय दत्त का है कोई सॉन्ग, गोरी खोल दरवाज़ा आए दूल्हे राजा, गोरी खोल दरवाज़ा, इस टाइप की उनकी अभी फीलिंग बनी हुई है। वो वाला सॉन्ग आप ज़रूर सुनिएगा, हो सकता है कि उस सॉन्ग में आपको कोई मैसेज मिले उनकी तरफ से, कोई हिंट मिले डिवाइन की ओर से। अगला कार्ड है द हाई प्रीस्टेस। तो आपके पर्सन आपके लिए बहुत नर्चर हो चुके हैं और उनकी नज़र में आप बहुत ज़्यादा वाइज पीपल हो चुके हो। हो सकता है कि आप बहुत साइकिक हो चुके हो, इंट्यूटिव हो चुके हो, आप गॉड से कनेक्ट हो रहे हो, आपने सेल्फ लव करना शुरू कर दिया है और अब आप अपनी ग्रोथ पर ध्यान देने लगे हो। ऐसा आपके पर्सन की अभी सोच है, अभी थिंकिंग है आपके बारे में। वो सोच रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा डिवाइनली गाइडेड हो, आप बहुत ज़्यादा डिवाइन से प्रोटेक्टेड हो और आप अपने पथ पर आगे बढ़ती चली जा रही हो या चले जा रहे हो। डिवाइन आपको प्रोटेक्ट कर रही है और आप, आपको वो एक बहुत ही ब्राइट स्टार की तरह से देखने लगे हैं। उनको ये लगता है कि आप एक चमकता हुआ, उभरता हुआ सितारा हो, ऐसी उनकी फीलिंग बनी हुई है आपके लिए।
बॉटम ऑफ डेक है थ्री ऑफ वॉन्ड्स का। तो आपके साथ फ्यूचर देखते हैं, फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि एक दिन मेरी भी कश्ती किनारे पर लगेगी और गॉड पर भरोसा करके उन्होंने ये ठान लिया है, जिद कर ली है मन में कि अब मुझे स्टैंड लेना है इस रिश्ते के लिए, मुझे आगे बढ़ना है और इस रिश्ते में कुछ बेटर करके ही बैठना है, ऐसे मुझे ये रिश्ता छोड़ना नहीं है। अब मैं देखना चाहूँगी कि एनर्जी ओरेकल कार्ड से उनकी क्या एनर्जी निकल कर आ रही है। Please God, please angels, please universe बताएं हमारे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन की क्या एनर्जी है अभी। Thank you. Please God, please angels, please universe बताएं हमारे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन की क्या एनर्जी बनी हुई है अभी। Thank you, thank you. Please divine बताएं हमारे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन की अभी क्या एनर्जी बची हुई है, क्या एनर्जी बनी हुई है। तो डियर फ्रेंड्स देखिए, बहुत ही खूबसूरत कार्ड्स हैं। सबसे पहला आया है द वर्ल्ड, उसके बाद आया है कॉन्ट्रैक्ट और उसके बाद आया है इन और यंग। तो हो सकता है कि आपके पर्सन अपने और आपके रिश्ते की असलियत के बारे में समझ रहे हैं, जान रहे हैं। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हों या डीप सोलमेट जर्नी में हों। तो आपके पर्सन अभी इस टाइम काफ़ी अकेलापन फील कर रहे हैं और वो आपको दूर से निहार रहे हैं, देख रहे हैं और शायद आपको सोशल मीडिया पर स्टॉक कर रहे हैं। आपको देखते ही उनके ना दिल में फूल खिल जाते हैं, कमल के फूल, ऐसी उनकी फीलिंग है। आपको देखकर तरोताज़ा हो जाते हैं और आपको अपनी वर्ल्ड समझते हैं, अपनी दुनिया समझते हैं। उनको ये लगता है कि आप उनकी दुनिया हो और अब आप बेटर साइन कर रही हो, आप अपनी चमक छोड़ रही हो। और ये जो साइन है किनारे किनारे की, उनको ये फील हो रहा है कि आप पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गए हो, आप पहले से ज़्यादा वाइज हो गए हो, आप पहले से ज़्यादा मैच्योर हो गए हो। तो आपको दूर से देख रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया से और आपकी खूबसूरती को निहार निहार कर खुश होते हैं और कहते हैं कि यू आर माय वर्ल्ड.
अगला कार्ड है कॉन्ट्रैक्ट का। तो उनको ये एहसास हो रहा है कि उनका आपके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट है पास्ट लाइफ का, कोई कर्मा थे ऐसे जो अभी सॉल्व नहीं हुए हैं। तो वो चाहते हैं कि उनके आपके साथ जो भी डीलिंग है, आपने उनके साथ जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया है उसके चलते आपको इंसाफ मिले, आपके साथ आपके रिश्ते में वो इंसाफ करना चाहते हैं। अपने उनके जो भी कर्मा चल रहे हैं उनके फैमिली के साथ या किसी और के साथ या थर्ड पार्टी के साथ, तो वो उन चीज़ों को जल्दी से रिलीज़ करना चाहते हैं और रिलीज़ करने के बाद आपकी ओर मूव करना चाहते हैं। अगला ये कार्ड है बॉटम ऑफ डेक है ये, तो यिन और यांग, तो कहीं ना कहीं आप दोनों डीप सोलमेट हो या फिर ट्विन फ्लेम जर्नी में हो और वो आपके बिना नहीं रह सकते, आप उनके बिना नहीं रह सकते हो। बेशक परिस्थितियाँ कितना भी आपको दूर कर दें, बेशक आप लोगों के दिल में कितना भी एक दूसरे के लिए नफ़रत आए, लेकिन वो नफ़रत ज़्यादा दिन तक रह नहीं सकती है क्योंकि आपका रिश्ता ही ऐसा है। आप एक आत्मा दो शरीरों के अंदर हो और दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हो, अपोजिट हो, लेकिन दोनों ही एक दूसरे से दूर नहीं रह पाएंगे क्योंकि दोनों का जो रिश्ता है वो यिन और यांग का है। अब मैं देख लेती हूँ कि एंजल्स की क्या गाइडेंस है आपके रिश्ते के लिए, एंजल गाइडेंस क्या आ रही है, एंजल्स आपको क्या बताना चाह रहे हैं आपके रिश्ते के बारे में। Thank you angels, please बताएं हमारे व्यूअर्स जो इस रिश्ते में हैं उनके लिए आपकी क्या गाइडेंस है, आप उनको क्या गाइड करना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या आपका सजेशन है उनके लिए। Thank you, thank you. तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर दो बहुत ही खूबसूरत से कार्ड निकल कर आए हैं। मैं बहुत खुश हूँ आज की रीडिंग से। आप लोगों का मिलन होगा बट परफेक्ट टाइमिंग पर, और वो परफेक्ट टाइमिंग है डिवाइन टाइमिंग। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, अगर आप लोगों में बोलचाल बंद है, अगर आप सेपरेशन में हैं, आप लोगों का एक दूसरे से मनमुटाव चल रहा है या किसी कारणवश आपकी बात नहीं हो पा रही है, तो ये मैसेज है एंजल्स की ओर से कि परफेक्ट टाइमिंग आने पर आप दोनों के सारे झगड़े सुलझ जाएंगे और आप लोग बेटर होकर अच्छे से एक दूसरे से फिर से रीयूनियन में <clears throat> आ पाएंगे, रीयूनाइट हो पाएंगे एक दूसरे के साथ। ऐसा यहाँ पर एंजल्स का मैसेज है। <clears throat> अगला कार्ड है इफ़ यू बिलीव. अगर आप बिलीव करते हैं कि आपकी ये ट्विन फ्लेम जर्नी है, आप दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो, एक दूसरे के साथ हो, तो आपको आपकी मंजिल मिलकर रहेगी, ऐसा यूनिवर्स का मैसेज है। क्योंकि यहाँ पर ये जो मरखाबा दिख रहा है, ये मरखाबा यिन और यांग दोनों का है, पुरुष और स्त्री शक्ति का है, धरती और आसमान के एक होने का है संकेत। तो <clears throat> आप दोनों की पावर, अगर आप ये मानते हो कि आप सचमुच में इस बहुत ही खास रिश्ते में हो और आप बिलीव करते हो कि आप दोनों ज़रूर मिलोगे, तो फैथ बनाए रखिए, ऐसा ही होगा, क्योंकि दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। सब चीज़ें आपके अकॉर्डिंग चल सकती हैं, बट आपको पॉजिटिव बने रहना है, पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव करना है और पॉजिटिव होकर ही लाइफ में सारी चीज़ें अचीव की जा सकती हैं। <clears throat> एंड डियर फ्रेंड्स, मेरे कुछ व्यूअर्स का ये मैसेज रहता है कि मैम आपकी आवाज़ प्रॉपर नहीं आ पा रही है, आपकी आवाज़ <clears throat> सुनाई नहीं दे रही। तो डियर फ्रेंड्स, एक बात कहना चाहूँगी कि जब भी मैं रीडिंग करती हूँ तो एनर्जीज़ के फ़्लो की वजह से कभी-कभी गला थोड़ा सा अप्स एंड डाउन्स करने लगता है। आई होप कि आप इस चीज़ को समझेंगे। <clears throat> अब मैं कुछ मैसेजेस निकाल लेती हूँ आपके पर्सन की ओर से, देखते हैं कि वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं हमारे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन के क्या मैसेजेस हैं। डियर फ्रेंड्स, ये सॉन्ग है मुझे कैसे पता ना चला कि तू मुझे प्यार करता है। अगला है, ये भी सॉन्ग है, मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं। आज सॉन्ग बहुत आ रहे हैं, मतलब काफ़ी गाने सुने जा रहे हैं। खूबसूरत है वो इतना सहा नहीं जाता, ये रोग मूवी का सॉन्ग है और ये सॉन्ग सुन रहे हैं वो आपको लेकर, या हो सकता है कि उनका ये फेवरेट सॉन्ग हो। <clears throat> सॉरी मेरे गले के लिए, sorry. Everything will be all right, तो उनका ये कहना है कि चिंता मत करो, सब ठीक होगा, डिवाइन पर भरोसा रखो, गॉड पर भरोसा रखो, सब अच्छा होगा। You are not very easy to forget. तो अगर आपको ये लगता है कि आपके पर्सन आपको भूल गए हैं, उनको आपकी याद नहीं आती है, तो ऐसा नहीं है डियर फ्रेंड्स। वो ये कह रहे हैं कि तुमको भूलना आसान नहीं है। <clears throat> You are my strength, जो अगला है message, you are my strength, तो आपको अपनी स्ट्रेंथ मानते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी आज की रीडिंग कि आपके पर्सन अभी जस्ट क्या सोच रहे हैं आपके लिए। I hope कि आपको ये रीडिंग पसंद आई हो, अच्छी लगे डियर फ्रेंड्स तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ डियर सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। आपके पॉजिटिव कमेंट्स भी मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मैं सभी के ऑलमोस्ट रिप्लाई भी करती हूँ। अगर कोई क्वेश्चन है आपका, कोई प्रॉब्लम है तो ज़रूर शेयर करिएगा। एंड मेरी कुछ फ्रेंड्स ने, जो हमारे व्यूअर्स हैं, उन्होंने ब्रेसलेट्स के बारे में पूछा था, तो मैं बताना चाहूँगी फ्रेंड कि हाँ, मैं ब्रेसलेट्स आपको प्रोवाइड कराऊँगी। आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो आप मुझे बताइए, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ब्रेसलेट्स प्रोवाइड कराऊँगी। तो ये रीडिंग यहीं पर आज मैं फिनिश करती हूँ। Thank you अपना कीमती वक्त देने के लिए। Thank you so much for watching.